नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ज्योतिका। आइए रुक करते हैं फटाफट खबरों की ओर।
भारतीय टीम के स्टार बल्लेबाज जसप्रीत बुमराह टीम इंडिया के साथ जुड़ चुके हैं। बुमराह एशिया कप 2023 में नेपाल के खिलाफ मैच में टीम इंडिया के लिए नहीं खेले थे। वह पहली बार पिता बने हैं। उनके घर बेटे का जन्म हुआ है, जिसका नाम अंगद रखा गया है। अपने बच्चे को देखने के लिए वह श्रीलंका से मुंबई आए थे और अब पाकिस्तान के खिलाफ मैच से पहले टीम के साथ जुड़ गए हैं। बुमराह लंबे समय बाद भारतीय टीम में वापसी कर रहे हैं। पिछले साल ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ T20 match में खेलने के बाद वह लगभग एक साल बाद आयरलैंड के खिलाफ T20 series में खेले। एशियन क्रिकेट काउंसिल ने भारत और पाकिस्तान के बीच 10 सितंबर को होने वाले एशिया कप के सुपर फोर मुकाबले के लिए नियमों में बदलाव किया है। अगर रविवार को होने वाले मैच में बारिश ने खलल डाला तो रिजर्व डे पर मुकाबला पूरा होगा। एशिया कप में पहले सारे नियमों में एक भी रिजर्व डे नहीं था। दोनों टीमों के बीच होने वाले मैच के लिए इस नियम को शुक्रवार को ACC ने जोड़ा है। एशिया कप के मौजूदा संस्करण में भारत और पाकिस्तान के बीच दूसरा मुकाबला रविवार को खेला जाएगा। देश की राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में 9 और 10 सितंबर को G20 शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन होने जा रहा है। यह भारत के लिए बहुत बड़ा मौका है। G20 समूह में शामिल देशों के राष्ट्रीय अध्यक्ष, यूरोपीय संघ के प्रतिनिधि और 9 मेहमान देशों के प्रतिनिधि सम्मेलन में शामिल होने के लिए दिल्ली पहुंचने लगे हैं। दिल्ली NCR को दुल्हन की तरह सजाया गया है। एयरपोर्ट से लेकर होटल और कार्यक्रम स्थल भारत मंडपम तक हर रास्ते चौराहों को G20 की थीम में रंग दिया गया है। यह पहली बार है जब भारत विश्व नेताओं के इतने शक्तिशाली समूह की मेजबानी कर रहा है। घोसी उपचुनाव के अंतिम परिणाम आने से पहले ही भाजपा के सहयोगी दल निषाद पार्टी के मुखिया व मंत्री डॉक्टर संजय निषाद ने हार मान ली है। मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि हम जनता की भावना का सम्मान करते हैं, जनादेश का स्वागत करना चाहिए, सम्मान करना चाहिए। घोसी में जो कमी रही उसकी समीक्षा करेंगे। इसके साथ ही संजय निषाद ने कहा कि हमारे समाज ने BJP को वोट दिया, घोसी उपचुनाव में हार के कारणों की समीक्षा होगी। सुबह सपा अध्यक्ष के विवादित बयानों पर संजय निषाद ने टिप्पणी की। राजधानी G20 शिखर सम्मेलन के लिए तैयार है। विदेशों से आने वाले राष्ट्र अध्यक्षों का भारत पहुंचने का सिलसिला शुरू हो गया है। 8 से 10 सितंबर तक होने वाले इस सम्मेलन के दौरान दिल्ली आने जाने वाले रेल यात्रियों को असुविधा हो सकती है। इस दौरान करीब 300 ट्रेनों के प्रभावित होने की आशंका है। रेलवे ने 40 ट्रेनों को पहले ही रद्द कर दिया है। इनमें ताज एक्सप्रेस जैसी लोकप्रिय ट्रेन भी शामिल है। साथ ही इस दौरान नई दिल्ली, पुरानी दिल्ली, आनंद विहार, सराय रोहिल्ला और निजामुद्दीन स्टेशनों पर पार्सल फैसिलिटी भी उपलब्ध नहीं रहेगी। रेलवे ने यात्रियों को सलाह दी है कि वह ट्रेन पकड़ने के लिए स्टेशन रवाना होने से पहले अपनी ट्रेन के बारे में पूछताछ कर लें।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के G20 रात्रि भोज में देश के तमाम नेता शामिल होंगे, लेकिन कांग्रेस अध्यक्ष और राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे को इस रात्रि भोज के लिए निमंत्रण नहीं मिला है। इसके बाद कांग्रेस पार्टी केंद्र सरकार पर हमलावर हो गई। कांग्रेस ने शुक्रवार को कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष राष्ट्रपति के G20 रात्रि भोज में न बुलाना लोकतंत्र पर हमला है और सत्तारूढ़ सरकार की सोच को दर्शाता है। रिपोर्ट के मुताबिक मल्लिकार्जुन खड़गे और अन्य विपक्षी नेताओं को शनिवार के रात्रि भोज में आमंत्रित नहीं किया गया है, लेकिन विपक्षी दलों द्वारा शासित मुख्यमंत्रियों को निमंत्रण मिला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन, बांग्लादेश की पीएम शेख हसीना और मॉरिशस के पीएम प्रविंद कुमार जुगनौथ के साथ बैठक करेंगे। इस बैठकों को लेकर प्रधानमंत्री ने कहा कि वह इन बैठकों को लेकर बेहद उत्सुक है। सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में प्रधानमंत्री मोदी ने लिखा कि ये बैठकें भारत को मौका देंगी कि वह इन देशों के साथ अपने संबंधों की समीक्षा कर सके और द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत किया जा सके। बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी अमेरिका, बांग्लादेश और मॉरिशस के राष्ट्रीय प्रमुखों के साथ किसी होटल या भारत मंडपम में द्विपक्षीय बैठक नहीं करेंगे, बल्कि ये बैठकें प्रधानमंत्री मोदी के लोक कल्याण मार्ग स्थित आधिकारिक आवास में होंगी। राज्यसभा उपचुनाव में भाजपा प्रत्याशी एवं पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा निर्विरोध सदस्य निर्वाचित हुए हैं। भाजपा के पूर्व राज्यसभा सदस्य हरद्वार दुबे के निधन से खाली हुई सीट पर हुए उपचुनाव में भाजपा ने डॉक्टर शर्मा को प्रत्याशी बनाया था। उपचुनाव में एकमात्र डॉक्टर शर्मा का नामांकन दाखिल हुआ। शुक्रवार को नामांकन वापसी के अंतिम समय दोपहर 3 बजे निर्वाचन अधिकारी ब्रजभूषण दुबे ने डॉक्टर शर्मा को निर्विरोध निर्वाचित घोषित किया। विधानमंडल भवन के सेंट्रल हॉल में निर्वाचन अधिकारी दुबे ने डॉक्टर शर्मा को राज्यसभा सदस्य निर्वाचित होने का प्रमाण पत्र सौंपा। संजय गोयल ने पंजाब प्रदेश कांग्रेस कमेटी की सदस्यता से इस्तीफा देने के बाद शुक्रवार को भाजपा का दामन थाम लिया है। भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष अरविंद खन्ना के नेतृत्व में उनके परिवार ने औपचारिक रूप से भाजपा में शामिल होने की घोषणा की। शुक्रवार को पुरानी अनाज मंडी में पहुंचे अरविंद खन्ना और दामन थिंद बाजवा ने पूरे परिवार का भाजपा में शामिल होने का पर स्वागत किया। भाजपा में शामिल होने वालों में संजय गोयल के अलावा उनके भाई राजेश काला, आरती एसोसिएशन के पूर्व अध्यक्ष नपी गोयल और अन्य सदस्य थे। प्रदेश में भारी बारिश के बीच टमाटर और सेब के उत्पादन में भी 50% गिरावट आई है। वहीं इससे मंडी के कारोबारों में भी कमी दर्ज की गई है। इसका असर ऑनलाइन मंडी में सेब कारोबार पर भी पड़ा है और यह 9 करोड़ कम हुआ है। उधर टमाटर को कारोबार में 3 करोड़ की बढ़ोतरी हुई है। टमाटर और सेब से इस बार 11.61 करोड़ का कारोबार ही हो पाया है। पिछले वर्ष यह कारोबार 17.69 करोड़ रहा था। इस बार सेब की सबसे कम ऑनलाइन खरीद हुई है।
इन खबरों में बस इतना ही, बने रहिए हमारे साथ।